जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में और मैं हूं आपका प्रिय मित्र अमित और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel urs df Agriculture। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मेंथा की निराई गुड़ाई से संबंधित कुछ मुख्य बातें। इस वीडियो में हम मुख्य रूप से मेंथा की दूसरी खुदाई के बारे में बात करने वाले हैं। हमें दूसरी खुदाई करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और दूसरी खुदाई किस तरीके से और कितनी गहराई तक करनी चाहिए। दोस्तों, मेंथा में निराई गुड़ाई से संबंधित जो भी बातें इस वीडियो में बताई जाएंगी वह हमारे खेती करने के अनुभवों के आधार पर होंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, 16 अप्रैल हो चुका है और इस समय जो भी मेंथाकी खेती कर रहा है उसमें दूसरी खुदाई का समय है और जिसने भी लेट खेती की है उसमें अभी दूसरी खुदाई का समय नहीं होगा, परंतु जिसने सही समय पे बोनी कर दी है उसके खेत में दूसरी खुदाई का समय जरूर है। Mentha mein dusri khudai का समय यदि हम बोनी के टाइम से माने तो लगभग 50 से 65 दिन के बाद हमारी दूसरी खुदाई होने को होती है, परंतु ज़्यादा खरपतवार होने की दशा में हमें खुदाई जल्दी जल्दी भी लगानी पड़ती है और इसका समय भी चेंज हो सकता है। इसलिए आपके एरिए के हिसाब से और आपके खेत में खरपतवार होने की वजह से इसका कोई समय निश्चित नहीं किया जा सकता, परंतु एक एवरेज टाइम को हम लेकर चल सकते हैं। अच्छा, जब हमारे मेंथे का पौधा 40 से 55 दिनों का हो जाता है तो पौधे की जड़ से नए कल्ले निकलने लगते हैं। चलिए इन कल्लों को भी जान लेते हैं। ये देखिए, ये आप वीडियो में देख सकते हैं मेंथा की जड़ से ये जो कल्ले निकल रहे हैं ये हमारे नए कल्ले हैं। इन कल्लों को आप खुद भी देख रहे हैं कि ये कल्ले मिट्टी से बिल्कुल चिपट कर निकल रहे हैं और इसी से हमें दूसरी खुदाई भी लगानी होती है। तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि ये कल्ले खुदाई करते समय ना कटें। हमें इन कल्लों का विशेषता ध्यान रखना होता है। कल्लों के साथ साथ हमें मेंथा की जड़ का भी ध्यान रखना होता है कि खोदते समय मेंथा की जड़ पे भी कोई प्रभाव ना पड़े। यदि मेंथा की जड़ पर कोई प्रभाव पड़ता है तो कुछ दिन के लिए वह पौधा रिकवरी के लिए टाइम लेता है और उसकी ग्रोथ में कमी आती है। और अगला पॉइंट यह है कि मेंथा की दूसरी खुदाई करते समय मिट्टी को ज़्यादा ना उठाएं। मिट्टी को केवल डेढ़ से दो इंच ही उठाना चाहिए और केवल खरपतवार को साफ़ करना चाहिए, ज़्यादा गहराई तक खुदान नहीं करना चाहिए। ज़्यादा खुदाई करने से हमें नुकसान यह है कि जब हम इसमें पानी लगाएंगे तो इस खेत में पानी का स्टोर ज़्यादा होगा, क्योंकि खुदान ज़्यादा गहराई में हो चुका है और ज़्यादा दिनों तक पानी खेत में बना रहेगा, जबकि मेंथाकी खेती के लिए पानी की आवश्यकता कम रहती है। और किसान भाइयों, इन सभी बातों के अलावा जब हम खुदाई करते होते हैं तो जो खरपतवार होते हैं वह मेंथा के पौधों के बीच में भी उगाते हैं। मेंथा के पौधों के बीच में जो पौधे खरपतवार के उगे होते हैं उनको हम हाथ से उखाड़ दें तो बेहतर रहेगा। यदि हम कुदाल चलाएंगे उसमें तो मेंथा की जड़ पर भी प्रभाव पड़ेगा। इसलिए हमें इस समय की खुदाई को बहुत ही सावधानी से करनी चाहिए, जिससे मेंथा के पौधे को कोई भी क्षति न पहुंचे। तो किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में चैनल को subscribe करें। धन्यवाद।